हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए धमाकेदार वीडियो में। तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है क्योंकि मैं आपके लिए एक ऐसा स्टॉक लेके आया हूं जो आने वाले समय में आपको बहुत ज़्यादा पैसा बना के देगा। बहुत ज़्यादा मीन्स कि आपको दस बीस परसेंट नहीं, दस बीस गुना पैसा बना के देगा, क्योंकि ये एक ऐसा स्टॉक है जो फंडामेंटली इतना करेक्ट है, इतना करेक्ट है कि जो बड़े बड़े स्टॉक है ना उतना ज़्यादा करेक्ट नहीं है। बट पता नहीं क्यों ये स्टॉक अभी तीस परसेंट नीचे चला गया है। वो पता नहीं क्यों गया, मैंने इसके बारे में सर्च किया बट मुझे रीज़न पता नहीं चला। फिर भी यदि आप इसमें लगाना चाहते हो पैसा तो लगा सकते हो। मैं इसके बारे में सब कुछ वन बाई वन बताऊंगा और ज़्यादा रुपया नहीं लगाना है क्योंकि इसका शेयर प्राइस अभी आप लोग देख ही सकते हो केवल साढ़े पाँच रुपया है। तो आप इसमें केवल तीन चार सौ शेयर खरीद के, दस पंद्रह सौ के रुपये का शेयर खरीद के आप इसको दो तीन चार पाँच छः सात साल के लिए भूल जाओ कि आपने कुछ इसमें पैसा ही नहीं लगाया है। या मैं तो कह रहा हूँ कि दस पंद्रह साल के लिए भूल जाओ कि आप इसमें कुछ पैसे ही नहीं लगाए हो। ऐसा मानो कि मैंने मेरे जेब से पंद्रह सौ रुपया नीचे गिर गया, या पंद्रह सौ या एक हज़ार रुपया या पाँच सौ रुपया लगा के भूल जाओ और मान जाओ कि आज के दिन जितने तारीख को आप लगाओ उसी दिन मान जाओ कि ये मेरे जेब से गिर गया है और मैं इसको डीमैट अकाउंट में आपने ये शेयर को खरीद के भूल जाऊंगा, कभी नहीं इसके बारे में, चाहे ये स्टॉक और नीचे चला जाए या कुछ भी हो जाए, मैं इसको अपना एम बना लेना कि दस पंद्रह साल तक का मैं इसको इस स्टॉक को देखूंगा ही नहीं। तो आपको पक्का मैं ये गारंटी दे देता हूँ, मैंने तीन चार वीडियो बनाया है, तीन चार स्टॉक में अभी पाँच पाँच सौ पाँच पाँच सौ रुपया या एक एक हज़ार रुपया लगा के यदि आप भूल गए, जो मैंने अभी रिसेंटली बनाया है वीडियो उसमें मैंने आपको कम से कम दो तीन स्टॉक बता रखा है, ये लेके हो जाएगा तीन चार स्टॉक। तो आप मैंने बता रखा है यदि सब में आप पाँच पाँच सौ रुपया लगा के दो तीन हज़ार रुपया खर्च करके और कम से कम दस पंद्रह साल के लिए आप भूल जाओगे तो उनमें से कोई एक या दो स्टॉक मल्टी बैगर बन गया ना, दो हज़ार का मैं बोल रहा हूँ, कम से कम एक एक करोड़ रुपया पैसा बना के देके जाएगा। एक करोड़ नहीं तो बीस बीस लाख रुपया बना के जरूर दे के जाएगा, क्योंकि कोई भी एक स्टॉक भाग गया तो उसमें और भागेगा क्यों, क्योंकि मैं इतना पोटेंशियल, जो मैं ऐसे स्टॉक नहीं बताता हूँ जिसके अंदर एकदम कचड़ा स्टॉक हो, इसके अंदर पोटेंशियल है, पैसा नहीं डूबेगा। क्योंकि उसमें सबसे बड़ी बात है कि प्रमोटर होल्डिंग ज़्यादा है। जो जो मैं स्टॉक बताया हूँ उसमें पचास परसेंट से अबव प्रमोटर होल्डिंग है। तो प्रमोटर होल्डिंग ज़्यादा होने से है मतलब ये है कि कंपनी का मालिक जो है वो काम करेगा क्योंकि उसने खुद पैसा लगा रखा है। यदि प्रमोटर होल्डिंग ही अपना पैसा बेच के इस कंपनी से निकल जाएगा तो उसमें पैसा लगाने का क्या फ़ायदा, वो काम ही नहीं करेगा, कंपनी ग्रो ही नहीं होगा तो स्टॉक क्यों ग्रो होगा। और ये इसमें जो है प्रमोटर होल्डिंग इसमें साठ परसेंट से ज़्यादा है। इसके माने क्या कहते हैं, दस सौ हिस्से में मान लो सौ रुपया है तो साठ हिस्सा साठ हिस्सा तो कंपनी का मालिक का है एंड चालीस हिस्सा अदर लोगों का है। और सबसे बड़ी बात, ये जो कंपनी है गोल्ड सेक्टर की कंपनी है, तो गोल्ड सेक्टर की कंपनी है तो उस बंदे को जो प्रमोटर है, जो कंपनी का मालिक ओनर है, उसको तो कभी घाटा हो ही नहीं सकता है, क्योंकि ये गोल्ड सेक्टर की कंपनी है। गोल्ड सेक्टर में वो क्या करेगा, कुछ नहीं करेगा, गोल्ड ही बेच देगा। तो कंपनी का मुनाफा निकल आएगा जितना दिन रखेगा। एंड सबसे बड़ी बात, इसमें जो कर्जा है वो बहुत कम है, कर्जा है इसमें होगा पाँच करोड़ कर्जा होगा, बट इसका जो मार्केट कैप है सत्तर करोड़ है, तो सत्तर करोड़ मार्केट कैप है, उसमें पाँच करोड़ कर्जा ही होगा, तो क्या होगा, पाँच करोड़ ना के बराबर आप मान सकते हो। पाँच करोड़ मीन्स क्या, जब सत्तर करोड़ मार्केट कैप है तो ये यदि यही कर्जा जो डेट होता है वो कहीं साठ परसेंट कम से कम सत्तर अस्सी करोड़ होता तब दिक्कत होगा, तो कर्जा भी नहीं है। तो इसके माने इसके अंदर सब कुछ अच्छा है। और सबसे बड़ी बात, इसका जो सेल्स ग्रोथ है वो तीस परसेंट से भी ज़्यादा है। टाइटन का नहीं है तीस परसेंट सेल्स ग्रोथ, क्योंकि टाइटन इसी सेक्टर की कंपनी है और वो टाइटन का नहीं सेल्स ग्रोथ तीस परसेंट है, इसका सेल्स ग्रोथ तीस तीस परसेंट है एंड प्रॉफिट ग्रोथ भी तीस परसेंट है एंड रिटर्न ग्रोथ भी तीस परसेंट है। तो मान सकते हो ना, ये अच्छा है ना, आने वाले समय में आपको अच्छा खासा पैसा बना के देगा। एंड सबसे बड़ी बात, जो इसका मार्केट कैप है ये बहुत ज़्यादा कम है, अभी सत्तर करोड़ रुपया खाली इसका मार्केट कैप है। ये मल्टी बैगर बनने का जो राकेश झुनझुनवाला ने जब शेयर खरीदा था तो वो तीस रुपये का था टाइटन, वो अब जाकर हो गया तीन हज़ार का, चार हज़ार का, अभी रिसेंटली हुआ चार तीन, वो छत्तीस सौ पहुंचा था रिसेंटली जल्दी ही। तो ऐसे आपको ऐसे ही आइडेंटिफाई करना पड़ेगा ऐसे स्टॉक जिनके अंदर पोटेंशियल हो, जिसमें जिसमें आप पैसा लगाओ तो डूबे ना। राकेश झुनझुनवाला एक ही साथ नहीं, एक ही स्टॉक में पैसा नहीं लगा दिए होंगे कि उनका उनका भी डूबा होगा, बस वो बताते नहीं है उनका नाम। जो स्टॉक जो देखो कमियां सबके अंदर होती है, बट कमियां उनके अच्छाइयों से पर्दा पड़ जाता है। तो उन्होंने टाइटन में टाइटन ज़्यादा भाग गया तो इसीलिए उनका नाम हो गया। उन्होंने बहुत सारे स्टॉक में जो पैसा लगाया होगा जिसमें डूब ही गया होगा शुरू में, वो तो टाइटन था, तो टाइटन निकल गया। तो ऐसे स्टॉक में, तो इसीलिए मैं पाँच छः वीडियो आपको बन, बता रखा हूँ, बना रखा हूँ, उसको भी देख लेना। और सब में कम से कम दो दो एक एक हज़ार दो दो हज़ार रुपया लगा के फिर भूल जाना ज़्यादा दिन के लिए, तभी आपको पैसा बनेगा। और ये जो बावन वीक में हाई बनाया था वो नौ रुपये का बनाया था, और बावन वीक में जो लो बनाया था वो साढ़े चार रुपये का लो बनाया था। एंड मैं और बात करूँ इस कंपनी का नाम क्या है, तो आप लोग देख सकते हो इधर कंपनी का नाम लिखा है, आप पढ़ सकते हो और इसे गूगल पे टाइप करके फर्दर रिसर्च करके आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो।